हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों Current Affairs शुरू करते हैं। आप लोग लाइक करें, शेयर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें। शुरू करते हैं। आज का पहला पॉइंट है, 2023 में गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन होंगे। हमारे देश की परंपरा रही है 26 जनवरी 1950 हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं और गणतंत्र दिवस के जो परेड होता है उसकी अध्यक्षता हमारे महामहिम राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। राष्ट्रपति परेड की सलामी लेते हैं, सलामी लेते हैं और हमारी एक परंपरा रही है कि हम अपने गणतंत्र दिवस के समारोह को जब परेड के रूप में शामिल करते हैं तो वैश्विक समुदाय के किसी व्यक्ति को मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित करते हैं। ऐसा पहला आमंत्रण 1950 में पहली बार इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो को बुलाया गया था। यानी हमारे स्वतंत्र भारत 15 अगस्त 1947 को हमारी आज़ादी और उसके बाद आंशिक रूप से छोड़ने के पश्चात पूर्णतः जब 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू हुआ, तब से हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं। और गणतंत्र दिवस के जो हमारे पहले मुख्य अतिथि रहे हैं वो 1950 में इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो थे। ये पहले व्यक्ति हैं जिन्हें ये सौभाग्य और हमारे देश का कूटनीतिक सौभाग्य था कि हम इन्हें आमंत्रित किए थे। उसके बाद क्रमशः हम अलग-अलग देशों के राष्ट्राध्यक्ष को बुलाते रहे और उन्हें मुख्य अतिथि के रूप में स्वीकार करने के पश्चात आमंत्रित करते हुए उन्हें हम ये सम्मान देते रहे। अब 2023 का जो गणतंत्र दिवस होगा उसके मुख्य अतिथि कौन होंगे? आपको बता दें कि अभी तक अमेरिका के अमेरिका के केवल एक राष्ट्रपति बराक ओबामा बराक ओबामा 2015 में मुख्य अतिथि के तौर पे थे। बाकी कोई भी अमेरिका का राष्ट्रपति हमारा मुख्य अतिथि नहीं बना है। इस बार 2023 के मिस्र के जो राष्ट्रपति हैं अब्दुल फतेह अल सीसी, इनको बनाया गया है। ये एग्जाम में आना तय है। अब्दुल फतेह अल सीसी को आमंत्रित किया गया है और उन्होंने आमंत्रण स्वीकार करते हुए भारत को धन्यवाद कहा है। भारत को धन्यवाद कहा है और ये मिस्र के पहले नेता होंगे जो हमारे गणतंत्र दिवस के परेड में मुख्य आतिथ्य के रूप में शामिल होंगे। यानी मिस्र का भी कोई नेता अभी तक ये सौभाग्य किसी को नहीं प्राप्त हुआ है। यानी भारत द्वारा गणतंत्र की मेजबानी करने वाले मिस्र के ये पहले नेता होंगे। आपको बता दें कि मिस्र में 2014 में ये राष्ट्रपति बने थे, उसके बाद फिर 2018 में बने। तो वहाँ के राष्ट्रपति हैं यानी कि अब्दुल फतेह अल सीसी 2023 के भारत के गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि होंगे। अगला पॉइंट है भारत में पहली जी ट्वेंटी शेरपा की बैठक। आपको ज्ञात होगा कि ग्रुप ट्वेंटी का अध्यक्षता भारत को मिल चुका है। एक दिसंबर 2022 को भारत ने जी ट्वेंटी यानी ग्रुप ट्वेंटी की अध्यक्षता स्वीकार कर चुका है और अब जो सितंबर 2023 में जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन होने वाला है, शिखर सम्मेलन होने वाला है, उसकी तैयारियों के रूप में शेरपाओं की बैठक चलना प्रारंभ हो जाता है। यानी एक साल के पूरी गतिविधियों में कार्य प्रारंभ होता है। तो पहली बैठक भारत की अध्यक्षता को प्राप्त कर पहली बैठक शेरपा की आयोजित किया गया और ये किया गया है राजस्थान के उदयपुर में। राजस्थान के उदयपुर में भारत में पहली जी ट्वेंटी शेरपा का बैठक किया गया है। और आपको बता दें कि इस समय जो भारत के शेरपा हैं जी ट्वेंटी में, उनका नाम है अभिकांत अमिताभ कांत, अमिताभ कांत ये शेरपा हैं और इन्हीं के नेतृत्व में बैठक आयोजित किया जा रहा है। तो पहली बार शेरपा का आयोजन किया जा रहा है बैठक का, वो राजस्थान के उदयपुर में। अगला पॉइंट है राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी का वर्षगांठ। एनसीसी नेशनल कैडेट कोर, राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी। एनसीसी की स्थापना किया गया था 1948 में। 1948 में एनसीसी का स्थापना किया गया था और 1948 में हृदयनाथ कुंजरू, हृदयनाथ कुंजरू, इन्हें एच एन कुंजरू के नाम से भी जानते हैं। इनकी एक समिति बनाई गई थी और इन्हीं के समिति के सिफारिश पर सिफारिश पर नेशनल कैडेट कोर की स्थापना किया गया था। नेशनल कैडेट कोर भारत के रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है, मंत्रालय के अंतर्गत आता है और इस बार चौहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई। चौहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई एनसीसी का। और इस वर्षगांठ पर जो एनसीसी के जवान थे, जो अपनी जान गंवा चुके हैं, शहीद हो चुके हैं, नई दिल्ली में स्थित नई दिल्ली में स्थित युद्ध स्मारक युद्ध स्मारक पर जो एनसीसी के कैंडिडेट थे, एनसीसी के जवान थे जो अपने शहीद हो गए थे, उनके नाम पर, उनकी समाधि पर पुष्पांजलि भी अर्पित किया गया। राष्ट्रीय कैडेट कोर की वर्षगांठ यानी चौहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई। नई दिल्ली में 26 नवंबर 2022 को युद्ध स्मारक पर पुष्पांजलि अर्पित किया गया, जो एनसीसी के जवान शहीद हो गए थे उनके समाधि पर। एनसीसी का गठन 1948 में एच एन कुंजरू समिति के सिफारिश पर किया गया था और यह रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है।
Global employability university ranking and survey report 2022। Global employability university ranking और survey report Time Higher Education के द्वारा जारी किया गया। टाइम हायर एजुकेशन के द्वारा जारी किया गया, टी एच ई के द्वारा जारी किया गया। और इस बार 250 यूनिवर्सिटी को शामिल किया गया और इन 250 यूनिवर्सिटी में भारत के केवल 7 यूनिवर्सिटी को शामिल किया गया। यानी पूरे विश्व में दो टॉप 250 में भारत के केवल 7 विश्वविद्यालय हैं और वो भी टॉप 100 में केवल तीन, केवल तीन यूनिवर्सिटी हैं। और इन तीन में जो पहला रैंक है आई I T Delhi का, वो इन 100 में उनतीसवें रैंक पे है, यानी ओवरऑल उनतीसवें रैंक पे है पूरे विश्व में आईआईटी दिल्ली। और भारत का पहला संस्थान है जो ग्लोबल एम्प्लॉयबिलिटी यूनिवर्सिटी रैंकिंग एवं सर्वे रिपोर्ट में। दूसरा है आई I S C Bangalore और इनका ओवरऑल जो रैंकिंग है वो है अट्ठावन, अट्ठावनवा रैंक है। और जो तीसरा रैंक है आई I T Bombay, इनका ओवरऑल बहत्तरवां रैंक है, ओवरऑल बहत्तरवां रैंक। यानी कि जो भारत के टॉप 3 हैं उनका पूरे विश्व में रैंक आईआईटी दिल्ली का उनतीसवां रैंक है। आपको दो तरह से याद रखना है, भारत के क्रमशः रैंक में नंबर 1 पे दिल्ली है, नंबर 2 पे आईएससी बेंगलोर है, नंबर 3 पे आईआईटी बॉम्बे है। लेकिन ये हमारा 1 2 3 है, पूरे विश्व में कौन से स्थान पे हैं? तो पूरे विश्व में आईआईटी दिल्ली उनतीसवें स्थान पर है, आईआईएससी बेंगलोर अट्ठावनवें स्थान पर है, आईआईटी बॉम्बे बहत्तरवें स्थान पर है। अब मौसम, टाइम हायर एजुकेशन के द्वारा जो global employability university ranking and survey report जारी किया गया, इसमें पहला स्थान किसका है? तो पहला स्थान Massachusetts Institute of Technology M I T, M I T ये अमेरिका का है। मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ये पहले स्थान पर है। कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ये दूसरे स्थान पर है और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ये तीसरे स्थान पर है। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी चौथे स्थान पर और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी पांचवें स्थान पर। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये पांच के पांचों, ये पांच के पांचों जो यूनिवर्सिटी हैं, ये पिछले साल भी इनका यही स्थान था, पिछले साल भी इनका यही स्थान था। यानी मैसाचुसेट्स पहला था, कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी द्वितीय, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी तृतीय, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी फोर्थ और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी फिफ्थ स्थान पे। और जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है इस बार छठा रैंक है और पिछले साल ये आठवां रैंक था, पिछले साल आठवां रैंक था, ये ऊपर जुड़ करके छठा रैंक में शामिल हो गए हैं। तो भारत के सात तो हैं, लेकिन जो टॉप हंड्रेड में हैं वो यही तीन हैं। पहला है आईआईटी दिल्ली, ओवरऑल उनतीसवां रैंक, भारत का पहला रैंक। आईआईएससी बेंगलोर ओवरऑल अट्ठावनवां रैंक, भारत का दूसरा रैंक। आईआईटी बॉम्बे ओवरऑल बहत्तरवां रैंक और भारत का तीसरा रैंक। इनमें कुल सात और टॉप हंड्रेड में तीन हैं। टाइम हायर एजुकेशन के द्वारा global employability university ranking and survey report 2022 जारी किया गया। तो दोस्तों, मैं अपनी क्लास को यहीं पर समाप्त करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।